Hey friends, gems and jewellery export promotion council यानी कि जीजेईपीसी क्या है ये बॉडी और ये किस तरह से काम करती है, उनके ऊपर थोड़ा बातचीत करते हैं। Gems and jewellery export promotion council यानी कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की ये एपेक्स बॉडी है जो कि gems and jewellery को export में प्रमोट करने का काम करती है। अगर हम बात करें इनके अलग अलग रीजनल ऑफिस की तो इनका हेड ऑफिस है मुंबई में और इसके साथ साथ इनके बाकी के ऑफिस कोलकाता, चेन्नई, सूरत, राजस्थान के अंदर जयपुर और दिल्ली में। दोस्तों, gems and jewellery export promotion council ये स्पेसिफिकली export को प्रमोट करने के लिए गवर्नमेंट ने बना हुआ बॉडी है जो इंडिया के gems and jewellery सेक्टर को प्रमोट करने का काम करते हैं। ये प्रमोशन के दौरान बहुत सारे ऐसे अलग अलग प्रयास किए जाते हैं जिनसे इंडिया का gems and jewellery पूरी दुनिया के अंदर पहुंचे। जब हम बात करें gems and jewellery तो इसमें इंक्लूड होता है gold plain jewellery, diamond studded jewellery, साथ में नेचुरल एंड सीजेड jewellery, उसके साथ साथ platinum and silver jewellery, natural और कल्चरल diamond. अभी हम जिसके ऊपर सबसे ज्यादा काम कर रहे हैं वो है लैबग्रोन diamond, एंड उसी के साथ साथ इनके बहुत सारे इंस्ट्रूमेंट एंड मशीन्स जिनके थ्रू हम gems and jewellery के अंदर काम करते हैं। सो दोस्तों, gems and jewellery export promotion council ये इंडिया के gems and jewellery सेक्टर को दुनिया भर के अंदर कैसे पहुंचाए, या तो स्पेसिफिकली हमारी जो प्रोडक्ट्स है या हमारे जो आर्टिसंस की क्वालिटी है उनको हम दुनिया में कैसे दिखाएं, इनका फोकस यही है कि हम वर्ल्ड वाइड इन सारी चीज़ों को रिप्रेजेंट करें। अभी हम बात कर रहे हैं gems and jewellery export promotion council की, जिनके द्वारा ही ये iiJS का भी आयोजन किया गया है। पर आप export के अंदर एंटर होना चाहते हैं तो उस केस में आपको तीन चीज़ें समझनी बहुत ज़रूरी है। सबसे पहली बात, किसको क्या बेचना है, क्योंकि कोई भी प्रोडक्ट हर एक मार्केट में नहीं बिकता। आपकी जो एक्सपर्टीज़ है उसके बेस पे आपको ये जानना पड़ेगा कि आपकी प्रोडक्ट के लिए कौन सा मार्केट सूटेबल है। सेकेंड नंबर पे आता है कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया export को प्रमोट करने के लिए अल्टीमेटली बहुत सारे गवर्नमेंट बेनिफिट्स भी देता है। ये गवर्नमेंट बेनिफिट्स क्या हैं, gems and jewellery सेक्टर में ये बेनिफिट्स आप लेके किस तरह से एक ऑप्टिमाइज प्राइसिंग तय कर सकते हैं, और उसके साथ साथ आने वाले टाइम में आप ये गवर्नमेंट बेनिफिट का फ़ायदा उठा के अपने कॉम्पिटिटर को कैसे मात दे सकते हैं। इसी के साथ साथ थर्ड पैरामीटर है लीगल फंडामेंटल्स और लीगल पैरामीटर्स, जहां पे आप कोई भी तरह का इनवॉइसिंग करते हैं, आप कोई भी gold या तो सिल्वर या डायमंड्स बाय करते हैं, उनकी डिटेल्स को कैसे इनवॉइस में पुटअप करते हैं, किस तरह से ये लीगल फॉर्मेलिटीज़ के थ्रू आप ये समझ पाएंगे कि हमारा कोटेशन अगर परफेक्ट जाता है तब जाके बायर हमसे परचेज करता है। अगर लीगल फॉर्मेलिटीज़ के अंदर थोड़ा और देखें तो आपका गुड्स यहाँ से हज़ारों किलोमीटर दूर जाता है तो उसमें बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ भी हैं। तो ये रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ किसकी, उसके साथ साथ आपका पार्टी आपको पेमेंट करता है तो ये पेमेंट सेफ होना चाहिए, ये सेफ्टी किस बेस पे तय होता है। एंड उसी के साथ साथ एक और बात जो सबसे इंपॉर्टेंट है कि जब आप gems and jewellery सेक्टर में काम करते हो तो इसका ट्रांसपोर्टेशन जो है वो स्मूथ एंड सेफ होना चाहिए। तो क्या हमारे पास ये इंफ्रास्ट्रक्चर अवेलेबल है? एंड बात करें अगर हम सेफ्टी के बारे में जो कि ट्रांजैक्शंस के अंदर है, तो absolutely we have the kind of companies जो कि gems and jewellery प्रोडक्ट को दुनिया के कोई भी कोने में स्मूथली पहुंचा सकती है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने अभी अभी एक नई पॉलिसी भी दी है जहां से आप E-Commerce Export को भी अब बढ़ावा दे सकते हैं। यानी कि अगर आप कोई स्मॉल jewellery को जिनकी वैल्यू 10 लाख से नीचे है उनको export करना चाहते हैं तो ऐसे केस में भी अब नई पॉलिसी को आप यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों, अगर हम इन सारी चीज़ों को समझें तो हमारे पास आज बहुत सारा अवकाश है जहां हम इंडियन प्रोडक्ट को दुनिया के कई मार्केट्स में export कर सकते हैं। आप सब जानते हैं कि पिछले 4-5 सालों से जिस तरह से चाइना प्लस वन की पॉलिसी चली है, दुनिया को आज एक ऑप्शन चाहिए अपनी प्रोडक्ट को import करने में, और दुनिया का सेकेंड लार्जेस्ट मैन्युफैक्चरर होने के नाते मुझे नहीं लगता कि इंडिया से बेटर ऑप्शन कुछ हो सकता है। आज की डेट में लोग चाहते हैं कि चाइना का ऑप्शन ढूंढे और हम उनसे प्रोडक्ट को import करें, और मुझे लगता है इंडिया इस बात को लेके सबसे टॉप पे आता है। We have the youngest population in the world, we are the second largest manufacturer in the world, and in that case हम बहुत सारी प्रोडक्ट को चीपर विथ क्वालिटी बनाते हैं और यही हमें सबसे अलग करता है। इंडिया से gems and jewellery को प्रमोट करने के लिए ऐसे क्या-क्या प्रोग्राम जीजेईपीसी के द्वारा किए जाते हैं उनके बारे में थोड़ा डिस्कस करें तो सबसे पहले ट्रेनिंग एंड सेमिनार के बारे में इंफॉर्मेशन लोगों को पहुंचाना और स्पेसिफिकली इंडिया से किस तरह से gems and jewellery को export किया जाए उनकी इंफॉर्मेशन ट्रेनिंग के द्वारा एंड डिफरेंट वेबिनार्स के द्वारा लोगों तक पहुंचाना। इसके अंदर बहुत सारे programme gems and jewellery export promotion council के डिफरेंट रीजनल ऑफिस से किए जाते हैं। हम सब जानते हैं कि इंडिया का gems and jewellery सेक्टर ये आजकल का नहीं है, ये बहुत पुराना है और हमारे आर्टिसन सालों से अलग-अलग तरह की वैरायटीज ऑफ jewellery बनाते आ रहे हैं। तो ये जितनी भी jewellery हम बनाते हैं, क्या इसके बारे में दुनिया को पता है? ये कौन पता लगाएगा कि किस तरह से इनको प्रमोट किया जाए, या तो इनके बारे में इंफॉर्मेशन कौन देगा? और ये काम gems and jewellery export promotion council of India के द्वारा किया जाता है। माय फ्रेंड, इसी के साथ साथ बहुत सारे अलग-अलग ट्रेड फेयर आयोजन किए जाते हैं जिससे कि आप इंडिया की gems and jewellery प्रोडक्ट की जो क्वालिटी है, जो उनकी निशनेस है, उनको हम दुनिया भर के अंदर पहुंचा पाए। एंड इसी की बदौलत अल्टीमेटली यहाँ पे बहुत सारे अलग-अलग ट्रेड फेयर का आयोजन भी किया जाता है। तो जैसे मैंने बताया कि gems and jewellery export promotion council ये बहुत सारे ट्रेनिंग एंड सेमिनार वगैरह सब करती है। तो मैं Amit Mulani from Amit Mulani and team specifically जुड़ा हुआ हूँ gems and jewellery export promotion council की रीजनल ऑफिस सूरत के साथ। अभी तक हमने बहुत सारे programme specifically gems and jewellery export को लेके किए हैं, जिनके थ्रू तकरीबन तकरीबन 500 से ज़्यादा एंटरप्रेन्योर्स को gems and jewellery को कैसे export करते हैं उनकी ट्रेनिंग भी दी है। दोस्तों, इसी बात को ध्यान में रखते हुए आज हम यहाँ पे खड़े हैं iiJS Signature के अंदर, जो कि इंडिया का तो है ही, बट दुनिया का सबसे बड़ा gems and jewellery का Exhibition है। बात करें किस तरह के exhibition gems and jewellery export promotion council develop करती है, तो तीन मेन एग्जीबिशंस यहाँ पे gems and jewellery export promotion council के द्वारा ऑपरेट किए जाते हैं। सबसे पहला it is about iiJS Premier, उसके अलावा iiJS Signature and then iiJS Tritiya. iiJS Premier and iiJS Signature ये दोनों मुंबई के अंदर किए जाते हैं, जबकि iiJS तृतीया ये किया जाता है बेंगलोर के अंदर। दोस्तों iiJS Signature और iiJS Premier ये पिछले तीन सालों से दो लोकेशन के ऊपर किया जा रहा है। Ultimately Jio Conventional Centre and उसके साथ साथ बीईसी यानी कि बॉम्बे Exhibition सेंटर। ये दो लोकेशन रखने की जरूरत इसलिए पड़ी क्योंकि आगे के सालों से इस साल जो भी ओवरवेलमिंग रिस्पॉन्स यहाँ के एग्जीबिटर्स का हमको मिल रहा है, उसकी बदौलत हम ये देख रहे हैं कि बहुत सारे लोग यहाँ पे पार्टिसिपेट करके अपनी प्रोडक्ट को वर्ल्ड वाइड और इंडियन कम्युनिटी के सामने रिप्रेजेंट करना चाहते हैं, और उसी को ध्यान में रखते हुए आज ये दो जगह पे स्पेसिफिक ट्रेड फेयर का आयोजन किया जा रहा है। तो चलिए थोड़ी बात करते हैं iiJS Signature के बारे में, जिनका ये सिक्सटीन्थ एडिशन है, जहां पे तकरीबन तेरह सौ से ज्यादा एग्जीबिटर्स हैं एंड उसके साथ साथ पच्चीस सौ से ज्यादा स्टॉल्स अवेलेबल है। आज हम खड़े हैं जियो वर्ल्ड Conventional Center में, जो कि दूसरा लोकेशन है, और यहाँ पे बहुत सारे diamond manufacturers, lab grown diamond manufacturers, gold plain and studded jewellery के बहुत सारे exhibitors Jio world conventional centre में हमारे साथ जुड़े हुए हैं as a participants, as a exhibitor. दोस्तों स्पेसिफिकली ये iiJS ये ओनली इंडिया का सबसे बड़ा Exhibition नहीं है, बट ये दुनिया का one of the largest exhibition है। अगर आप हांगकांग के बाद देखें तो ये वर्ल्ड का सेकेंड लार्जेस्ट Exhibition है gems and jewellery के रिगार्डिंग, और जहां पे हम ये देख सकते हैं कि बहुत बड़ी तादाद में gems and jewellery मैन्युफैक्चरर्स आपको इस Exhibition में देखने को मिलेंगे। जब आप इस Exhibition को विजिट करते हैं तो आपको पता चलता है कि इंडिया के अंदर किस तरह की jewellery मैन्युफैक्चरिंग की जाती है और उसके साथ साथ लैबग्रोन diamond के अंदर जो jewellery आप मैन्युफैक्चरिंग करते हैं उसका क्या क्लास है। दोस्तों अगर हम iiJS Signature की बात करें तो स्पेसिफिकली यहाँ पे इस साल तकरीबन तकरीबन आठ सौ से ज़्यादा सिटी से बत्तीस हज़ार से ज़्यादा विजिटर्स आने की संभावना है और उसी के साथ साथ उनसठ प्लस कंट्री से इंटरनेशनल बायर्स इसको विजिट करेंगे। ये वो प्लेटफॉर्म है जहां पे आप अपना स्टॉल बुक करके या तो एज ए एग्जीबिटर पार्टिसिपेट करके अपनी प्रोडक्ट्स को पूरी दुनिया को दिखा सकते हैं। अगर आप export के अंदर आगे बढ़ना चाहते हैं या तो अगर आप export इंटेंडेड है तो डेफिनेटली आपको iiJS का विजिट करना चाहिए। iiJS के जो मैंने तीन अलग अलग वर्जन बताए उसमें प्रीमियर ये जनरली अगस्त में होता है, जबकि सिग्नेचर ये जनवरी में और तृतीया ये अराउंड अराउंड मई जून में होता है। तो बिल्कुल अगर आप export इंटेंडेड है और आप अपनी प्रोडक्ट को वर्ल्ड वाइड export करना चाहते हैं तो ये प्लेटफॉर्म के थ्रू आप ये जान पाएंगे कि किस तरह से all over the world market की रिक्वायरमेंट हो सकती है और उस बेस पे हम क्या jewellery बना सकते हैं। बात करें अगर इंडियन आर्टिसंस की, तो ये जैसे मैंने पहले बताया, ये आजकल से हम नहीं बना रहे हैं, हम सालों से jewellery बना रहे हैं, लेकिन जब तक jewellery दिखेगा नहीं तब तक वो बिकेगा कैसे, और जब तक हमारे एंड कंज्यूमर इसके बारे में समझेंगे नहीं तब तक हम दुनिया भर के अंदर jewellery को बेच नहीं पाएंगे। तो जीजेईपीसी के द्वारा ये एक noble we can say initiative लिया गया है कि जिससे हम इंडियन jewellery को पूरी दुनिया के सामने रिप्रेजेंट कर पाए और हमारी jewellery को दुनिया के कोने-कोने में पहुंचा पाए। अगर थोड़े डेटा के मुताबिक देखें तो लास्ट ईयर के डेटा के मुताबिक इंडिया का gems and jewellery का export था अराउंड 3.5 लाख करोड़ का। ये 3.5 लाख करोड़ का जो export है वो इंडिया के टोटल export का 10% है। एंड फिर भी अगर हम पूरे वर्ल्ड के export के सामने देखें तो हमारा शेयर साढ़े तीन परसेंट से ज़्यादा नहीं है, यानी कि दुनिया जितना jewellery import करता है उसमें से हमारा शेयर साढ़े तीन परसेंट से ऊपर नहीं है। अगर हम अनटेप पोटेंशियल मार्केट देखें तो ये अराउंड अराउंड 96.5% है, और जिससे हमें ये पता चलता है कि हमारे लिए कितनी बड़ी अपॉर्चुनिटीज़ पूरे वर्ल्ड के अंदर अवेलेबल है। तो आइए समझने की कोशिश करें कि अगर हमारी प्रोडक्ट को दुनिया के अलग-अलग कोने में पहुंचाना हो तो हमें किस तरह से इसके अंदर आगे बढ़ना चाहिए, ये export की प्रोसीजर को कैसे आगे बढ़ाते हैं, इसके बेसिक्स क्या हैं। अगर हम बेसिक्स से एडवांस ये टैक्टिक को समझे तो ना तो हमारा एक भी रुपया डूब सकता है और साथ में दुनिया के दो सौ सैंतीस कंट्री हैं जहां पे हम jewellery को export भी कर सकते हैं। तो दोस्तों, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा ऑलरेडी gems and jewellery को export में प्रमोट करने के लिए उन्होंने इस तरह की बॉडी बनाई है जो कि आपको बहुत अलग-अलग तरीके से इसका मार्गदर्शन देती है। तो हमें आज की डेट में किस तरह से export के अंदर कदम रखने चाहिए, उन चीज़ों को अगर हम समझ के आगे बढ़े तो हम ये सेक्टर में आगे बहुत बड़ा फ्यूचर देख रहे हैं। यहाँ पे बहुत सारे एग्जीबिटर्स हैं जो अलग-अलग अतरंग प्रोडक्ट्स बनाते हैं एंड डेफिनेटली जब इन प्रोडक्ट्स को हम देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि इंडिया के पास ये प्रोडक्ट्स के अंदर कितनी वैरायटीज़ हैं और जहाँ पे हम कितना beautiful crafted, uh, different kind of the jewellery बनाते हैं। तो चलिए चलते हैं Exhibition के अंदर और मिलते हैं उन डिफरेंट डिफरेंट एग्जीबिटर्स को जो कि ब्यूटीफुल क्राफ्टेड jewellery बनाने का काम करते हैं और साथ में export करने का भी काम करते हैं।